नेता विरोधी दल रहे लाल बिहारी यादव जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। विधान परिषद पहुंचे हैं मानवेंद्र सिंह जो सभापति हैं उनसे मिलने के लिए, क्योंकि इनको आ, जो है वो अभी नेता विरोधी दल के पद से हटा दिया गया है। सर, क्या वजह रही, क्यों हटाया गया और किन नियमों के तहत आपको हटाया गया नेता विरोधी दल के पद से?
मुझे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय अखिलेश यादव जी ने नामित किया कि हमारे दल के नेता विरोधी दल के रूप में इनको मैं नामित करता हूं। सत्ताईस सत्ताईस अप्रैल को माननीय सभापति महोदय ने उसका अनुमोदन कर दिया। सत्ताईस से लेकर के मैं छः तारीख तक जो है नेता विरोधी दल के पद पर रहा। मैं सत्ताईस तारीख से लेकर के छः तारीख तक नेता विरोधी दल के पद पर रहा। सात तारीख को उनका अचानक एक पत्र हमें मिला कि आपको नेता विरोधी दल के पद से हटाया जा रहा है, क्योंकि जो ये हमारे हाथ में किताब है UTTAR PRADESH विधान परिषद प्रक्रिया तथा कार्य संचालन नियमावली उन्नीस सौ छप्पन के नियम दो सौ चौंतीस के तहत आपको हटाया जा रहा है। मैंने इस दो सौ चौंतीस को लिया हूं और इसको पढ़ा भी। इसमें कहीं भी नेता विरोधी दल को हटाने का कोई प्रावधान नहीं है। इसमें मात्र इतना ही ये लिखा है कि अगर विधान परिषद चल रही हो और उसमें दस परसेंट दस सदस्यों से कम संख्या अगर हो गई हो, अगर किसी सदस्य ने इस पर ध्यान आकृष्ट कराया सभापति का, तो सभापति महोदय जो है दो मिनट तक घंटी बजा करके चेतावनी देंगे। अगर इसके बाद भी संख्या दस या दस से ऊपर नहीं होती है तो तब वह जो है मीटिंग को दो घंटे के लिए, चार घंटे के लिए या दूसरे दिन के लिए एडजर्न कर देंगे। कानून यही है। जिस कानून को ये
तो फिर क्यों हटा दिया गया आपको, जब ये नियम आप दो सौ चौंतीस लिए हैं हाथ में और इसी के तहत हटाया गया है आपको बताया गया, तो क्यों इस नियम में तो दूसरी चीज़ें लिखी हुई हैं जिस हिसाब से आप बता रहे हैं, तो फिर क्यों हटा दिया गया?
हाँ।
बात हुई आपकी किसी से?
मैंने बात किया जो है सभापति महोदय से कि महोदय आप बताइए कि जिस नियम का हवाला आपने देकर के मुझे हटाया है उसमें एक शब्द भी नेता विरोधी दल को हटाने के विषय में नहीं लिखा गया है। ये मनमाने ढंग से आपने किस तरह से मुझे हटा दिया, जबकि नेता विरोधी दल जो बनता है उसमें जो नियमावली है उसमें स्पष्ट रूप से उल्लेख है कि विरोधी दल का लार्जेस्ट पार्टी का जो है जो दल होता है, उस, उसका नेता विरोधी दल बनता है, जिसके तहत समाजवादी पार्टी UTTAR PRADESH में जो है विरोध में लार्जेस्ट पार्टी है। उसके हिसाब से हमको नेता विरोधी दल आपने बनाया और हटाया किस नियम से? जिस नियम का हवाला उन्होंने उल्लेखित किया है, लिखित दिया है, उसमें नेता विरोधी दल को हटाने का कोई प्रावधान नहीं है। उनके पास कोई जवाब नहीं इस चीज़ का। उनका कहना है कि नहीं, ये यही नियम है। हमने कहा इस नियम में कहीं एक शब्द लिखा हो कि नेता विरोधी दल को हटाया जा सकता है। उन्होंने कहा कि संख्या आपकी नौ है। हमने कहा संख्या का कहीं उल्लेख ही नहीं है, न तो भारत के संविधान में और न तो किसी नियमावली में यह कहीं नहीं लिखा है कि संख्या इतनी होनी चाहिए।
तो क्या करेंगे अब आप, जब हटा दिया गया है अब क्या करेंगे आप? तो यहाँ भी फरियाद लगा चुके, उसके बाद भी
हमने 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 जो है वो कल उनसे वार्ता किया, उनकी वार्ता से हम संतुष्ट नहीं हैं। आज हम उनको लिखित जो है नोटिस दे रहे हैं और लिखित नोटिस देने के बाद तीन दिन के अंदर अगर वह फिर से इस पर पुनर्विचार करके आदेश को वापस नहीं लेते हैं तो फिर मैं बाध्य होकर के न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाने के लिए बाध्य होऊंगा।
पीठ की शक्तियां अपनी अलग हैं, न्यायालय की शक्तियां अलग हैं। आप जो है वो विधान परिषद के सदस्य हैं, क्या लगता है कि आपको न्याय मिल पाएगा? क्योंकि आप तो आरोप लगा रहे हैं सीधे सीधे पीठ के ऊपर कि पीठ ने गलत किया है, सभापति ने गलत किया है, सभापति के ऊपर आरोप लगा रहे हैं, तो ये क्यों किया गया ऐसा गलत? क्या किसी के दबाव में किया गया?
देखिए, सभापति होता है किसी दल का, वह मेंबर जो है विधान परिषद के किसी दल का होता है, लेकिन सभापति की कुर्सी पर जब बैठ जाता है तो वह कुर्सी निष्पक्ष होती है, वह किसी दल की नहीं रह जाती है। इसके बाद भी अगर वह किसी दल के दबाव में हो तो वह निष्पक्ष कुर्सी ही नहीं होगी जब वो किसी दल के दबाव में काम करती है। भारतीय जनता पार्टी के दबाव में वो काम करते हों तो वह बिल्कुल गलत है, वह तो एकदम निष्पक्ष हैं, निष्पक्ष कुर्सी वो है और निष्पक्ष उनको काम करना चाहिए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के दबाव में अगर कोई काम कर रहे हैं और नियम कानून का गला वहाँ घोटा जा रहा है जहाँ नियम कानून बनाया जाता है, जहाँ नियम कानून को अनुपालन करने के लिए पूरे प्रदेश को निर्देश दिया जाता है और वहीं नियम कानून का गला घोटा जा रहा है, यह सबसे बड़ी विडंबना की बात है। इसके लिए जो है हमें जहाँ तक भी आ, हमारी आ, हमारा दिमाग काम कर रहा है और जहाँ तक भी नियम कानून विधि संगत होगा वहाँ तक हम संघर्ष करने का काम करेंगे।
न्याय मिलेगा? उम्मीद लग नजर आ रही है आपको?
नहीं, इस सरकार से तो कोई न्याय नहीं मिलेगी और न सभापति से कोई न्याय मिलने की कोई उम्मीद है, क्योंकि सभापति जो है रूलिंग पार्टी के दबाव में जो है इस तरह का गलत काम उन्होंने किया। उनको राइट नहीं है, जिस जिस आ, नियम का उल्लेख वो कर रहे हैं उस नियम में एक शब्द नहीं नेता विरोधी दल के विषय में लिखा है और उसके आधार पर वो हटा दे रहे हैं, तो तो उनको नियम कानून से कोई मतलब ही नहीं है जो है।
और लार्जेस्ट पार्टी जो होती है वो उसका नेता विरोधी दल होता है, वह सर्वमान्य है जो है।
सभापति तो संपूर्ण सदन का होता है, आप हाँ। एक किसी दल का बता रहे हैं सभापति को।
सभापति, सभापति तो जो किसी दल का मेंबर होकर के विधान परिषद में आया, उसको सर्वमान्य एक कुर्सी दी जाती है और वो कुर्सी जब दे दी जाती है तो उसको निष्पक्ष मान लिया जाता है। ये सभापति हो गए, अब ये निष्पक्ष हैं, चाहे सत्ता और विपक्ष दोनों के हित में काम करेंगे, ऐसा माना जाता है। और इस कुर्सी का मूल मकसद वही है।
मानवेंद्र जी ने इसका मतलब पार्टी से प्रेरित होकर काम किया है।
लगता ऐसा ही है। जब उनका जो, जो नियम है, उस नियम जिसका वो हवाला अपने पत्र में दिए हैं, उस नियम के तहत वो काम ही नहीं कर रहे हैं, तो माना तो यही जाएगा कि वह जो है निष्पक्ष होकर के काम उन्होंने नहीं किया। अगर निष्पक्ष होकर के काम करते तो नियम संगत काम करते। जो कानून है, यह हमारे, यह सारे लोग संविधान से बंधे हुए हैं, कोई संविधान से ऊपर इस देश में नहीं है। तो संविधान से लोकसभा चलती है, संविधान के नियम से ही विधान, विधानसभा चलती है और संविधान से ही यह विधान परिषद चलती है। तो विधान परिषद को चलाने के लिए ये नियमावली बनाई गई, जिसका नाम है UTTAR PRADESH विधान परिषद प्रक्रिया तथा कार्य संचालन नियमावली उन्नीस सौ छप्पन। उन्नीस सौ छप्पन ये की ये जो नियमावली है, इसका नियम दो सौ चौंतीस का उन्होंने हवाला किया। दो सौ चौंतीस में पढ़ करके आपको बता दिया, खोल करके देख करके आपको बता दिया, इसका फोटो आप खींच लीजिए जो है। इसमें कहीं भी नेता विरोधी दल को हटाने का कोई उल्लेख ही नहीं है और वो हटा दे रहे हैं। तो यह माना जाएगा जो है वह निष्पक्ष कुर्सी पर बैठ करके भी पक्षपात कर रहे हैं, ऐसा महसूस हो रहा है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना लाल बिहारी यादव जी को, बड़ी ही बेबाकी से उन्होंने अपनी बातें की और साथ ही साथ उन्होंने इस बात को भी कहा कि मानवेंद्र सिंह जो कि सभापति हैं विधान परिषद में, वो किसी न किसी दल से प्रेरित होकर इस तरह का कदम उठाया है, उनसे न्याय की उम्मीद नहीं की जा सकती है। आने वाले समय में वो कोर्ट का दरवाज़ा भी खटखटाएंगे। कैमरामैन दिलीप रजक के साथ सीमाब नकवी, BHARat SAMACHar, लखनऊ।